तो गाइज मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइज अपनी बात को हम लोग सबसे पहले Triple H से, यानी कि पॉल लेवेक से। आज है भाई Triple H का Happy Birthday. कमेंट सेक्शन कैसा दिखना चाहिए वो आपको बहुत अच्छे से मालूम है। पचपन साल के हो चुके हैं Triple H, मेरी तरफ से भाई उनको Happy Birthday की विशेष है। देख लेते हैं कि Triple H ने क्या कुछ अचीव करा है अभी तक डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर। वैसे क्वेश्चन ये होना चाहिए कि Triple H ने क्या नहीं अचीव करा है, फिर भी देख लेते हैं भाई। नाइन टाइम डब्ल्यू डब्ल्यू ई चैंपियन रह चुके हैं Triple H, five time world champion रह चुके हैं। अगर आप दोनों को एक साथ में काउंट करना चाहते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, तब आप फोर्टीन टाइम चैंपियन इनको कह सकते हो। उसके बाद फाइव टाइम इंटर कॉन्टिनेंटल चैंपियन रह चुके हैं, टू टाइम यूरोपियन चैंपियन रह चुके हैं, three time tag team champion रह चुके हैं, former king of the ring winner रह चुके हैं, two time royal rumble winner रह चुके हैं and W W hall of famer तो हैं ही हैं। तो देखो भाई कि कितने सारे एकोलेट्स। अब ये तो भाई हो गया इनका इन रिंग करियर। अब इसके बाहर देखो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर जो भी कुछ सारी चीज़ें आपको करंटली देखने को मिल रही है वो Triple H के कंट्रोल के अंदर देखने को मिल रही है। चीफ कंटेंट ऑफिसर हैं स्टेफनी मैकमैहन से शादी करके इन्होंने भाई सारी बाजी मार ली है। Triple H is the real winner भाई। पचपन की एज हो चुकी है, तो बचपन से पचपन तक का सफर मैंने आपको बता दिया इनका। Nine time W W champion, five time world champion, five time intercontinental champion and so on. Happy birthday की विशेष है भाई मेरी तरफ से Triple H को, आप भी लिख सकते हो कमेंट्स के अंदर जरूर से। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि CM Punk को लेके। बेसिकली AJ Lee के ऊपर CM Punk ने कमेंट करा, तो आप कह सकते हो कि AJ Lee को लेके रिटर्न अपडेट है ये। क्या कहते हैं CM Punk AJ Lee के पोटेंशियल रिटर्न के बारे में कॉमिकन के अंदर, मैं आपको बता देता हूँ। अभी रॉक्सैन पेरेस ने अभी से कुछ एक हफ्ते पहले या फिर पाँच छः दिन पहले ये स्टेटमेंट दी थी कि CM Punk उनके बिहाफ पे AJ Lee से बात कर रहे हैं कि AJ Lee वापस आए कंपनी के अंदर, यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा डिनाई करते हैं CM Punk। इसके बाद अपने ओपिनियन शेयर करते हैं कि उनके अकॉर्डिंग AJ Lee को आना चाहिए या फिर नहीं। थोड़ी लंबी स्टेटमेंट है, कहते हैं CM Punk, I am the wrong guy to ask those questions about. I know there's a lot out there of that, but I certainly am not pushing her to do anything. I think she knows that there's option. I think she sees how happy I am and how things are different. But if the right situation presented itself, it would have to be a discussion between her and certain people. I don't necessarily want to be in the middle of that just because it could get kind of weird. Selfishly, yes, I would love to make out with my wife on television again. पहले तो CM Punk कहते हैं रॉक्सैना पेरेस वाली स्टेटमेंट पे कि ऐसा कुछ नहीं है, मैं किसी को किसी भी चीज़ के लिए पुश नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी भी तरीके से बीच में इन्वॉल्व नहीं हूँ। अगर उसे वापस आना होगा तो उसे कुछ और लोगों से बात करनी होगी एंड ये दो पार्टीज़ की बात है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई एंड उसके बीच की बात है। मैं बीच में आके चीज़ों को वियर्ड नहीं बनाना चाहता उसके लिए और ना ही डब्ल्यू डब्ल्यू ई के लिए, ऐसा CM Punk कहते हैं। Then कहते हैं कि हालांकि मुझे इतना पता है कि वो ये चीज़ तो बहुत अच्छे से जानती है कि अब ये डब्ल्यू डब्ल्यू ई वो पहले वाली डब्ल्यू डब्ल्यू ई नहीं है जब मैं छोड़ के गया था, तो कहीं ना कहीं उसका इन्फ्लुएंस तो उस पर पड़ेगा ही, मतलब वो देख रही है कि मैं कितना खुश हूँ एंड डब्ल्यू डब्ल्यू ई के अंदर चीज़ें कितनी डिफरेंट है। बेसिकली न्यू रेज्यूमे को अप्रिशिएट करते हैं CM Punk and कहते हैं कि AJ Lee भी ये चीज़ जानती है। तो वो कहते हैं कि अगर मुझसे सेल्फिशली पूछोगे तो हाँ, मैं तो चाहूँगा कि AJ वापस आए, मैं चाहता हूँ कि टेलीविजन पे हम दोनों साथ में देखने को मिले, तो मेरी तरफ से तो यस है, लेकिन डिपेंड करता है उस पर वो जो चाहे वो करेगी। अप्रिशिएटेबल कमेंट है भाई, मेरे अकॉर्डिंग सही कह रहे हैं CM Punk and I do believe कि AJ Lee वापस आएंगी।
CM Punk एक बार फिर से इसके ऊपर कुछ ऐसा कमेंट करते हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि अगेन CM Punk को ही लेके, लेकिन इस बार है कि CM Punk क्या अपने इन रिंग गियर को चेंज करने वाले हैं, क्या जो CM Punk ring के अंदर पहन के रसल करते हैं वो गियर चेंज करेंगे CM Punk। तो क्या होता है भाई, इंटरव्यू के अंदर CM Punk बताते हैं कि वो सोच तो रहे हैं, मतलब वो आगे भी कंसिडर करेंगे कि शायद वो अपने इन रिंग गियर को चेंज करें, लेकिन समर स्लैम के लिए ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। जिस गियर में आपको वो देखने को मिले थे रॉयल रंबल के अंदर, उसी सेम गियर में आपको देखने को मिलेंगे समर स्लैम के अंदर भी। बाद में ये अल्टर वगैरह कर सकते हैं, कहते हैं कि मैं कंसिडर करूंगा उस चीज़ को, लेकिन अभी समर स्लैम में मैं आपको पुराने गियर में ही देखने को मिलूंगा। काफ़ी सारे लोग डरे हुए थे स्टार्टिंग में कि CM Punk कहीं अपने AEW वाले गियर में ना जाए, वो फुल पैंट्स में ना आ जाए, तो ऐसा नहीं हुआ, जो कि अच्छी चीज़ है भाई। CM Punk थोड़े यंगर दिखते हैं अपने नॉर्मल इन रिंग गियर में, जो कि उनका लेजेंडरी गियर है। तो CM Punk कहते हैं कि अभी तो मैं उसको ही कंटिन्यू करूंगा, लेकिन हाँ डाउन द रोड मैं इस चीज़ को कंसिडर कर सकता हूँ एंड आगे जाके मैं भी आपको एक डिफरेंट गियर, एक new gear in ring gear देखने को मिले। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Brock Lesnar को लेके, एंड ये थोड़ी लंबी स्टोरी हो सकती है तो ध्यान से सुनना भाई। मेल्टजर कमेंट करते हैं लेसनर के ऊपर एंड बहुत लंबी चौड़ी बात करी इन्होंने, मैं आपको हिंदी में बताऊंगा, उतना मैं इंग्लिश बताऊंगा तो फिर आप बोर हो जाओगे। I know, I I understand you भाई, ठीक है। तो लेसनर के बारे में क्या कहते हैं मेल्टजर, कहते हैं कि मैं सब कुछ सुन रहा हूँ, सब कुछ समझ रहा हूँ। एक चीज़ आप नोटिस करोगे, Triple H back to back हमेशा जो भी कहते हैं Brock Lesnar के बारे में, मैं बैड पॉल हेमन बोल रहा था मैं, जो भी Brock Lesnar के बारे में कहते हैं वो कुछ ऐसा साउंड करता है कि Triple H दिखाना चाह रहे हैं कि हाँ वो अपनी साइड से बिल्कुल ओपन है Brock Lesnar के रिटर्न के लिए, जो कि ऐसा है भी। तो कहते हैं यहाँ पे मेल्टजर कि ये बिल्कुल सच है कि WWE वाले ओपन हैं लेसनर के रिटर्न के लिए, Triple H ओपन है एंड वो चाहते हैं कि लेसनर उनको अप्रोच करें एंड रिटर्न के लिए वापस आ जाए, मतलब रिटर्न के लिए उनको अप्रोच करें एंड वापस आ जाएं। लेकिन दिक्कत यहाँ पे आती है लॉयर्स की तरफ से, जो WWE के लॉयर्स हैं या फिर बीच में जो लॉयर्स इन्वॉल्व हैं वो WWE को रिकमेंड कर रहे हैं कि अभी बेटर होगा कि आप Brock Lesnar को वापस ना लेकर आओ। कहना इनका कि WWE को लगता है कि बहुत लंबा समय हो चुका है, अब लेसनर को वापस आ जाना चाहिए, उनके लिए भी बेटर होगा, लेसनर के लिए भी बेटर होगा, फैंस के लिए भी बेटर होगा। लेकिन दिक्कत है बीच में लॉयर्स। अब लॉयर्स तो भाई देखो लीगल देखेंगे हर तरीके से कि लेसनर क्लियर है या फिर नहीं है, WWE को कोई दिक्कत होगी या फिर नहीं होगी, तो वो उस हिसाब से वेट कर रहे हैं। जब लॉयर्स परमिट दे देंगे, ग्रीन लाइट दे देंगे लेसनर को कि हाँ अब आप जा सकते हो, जब WWE को कह देंगे लॉयर्स कि हाँ अब आप इनको ला सकते हो, तो then आपको इनका रिटर्न देखने को मिल जाएगा। वरना तो भाई दिक्कत है, जब तक ये लॉयर्स का अप्रूवल नहीं आएगा तब तक WWE कितनी भी कोशिश कर ले रिस्क नहीं लेने वाली है WWE। ऐसा कुछ कहना है इनका डेव मेल्टजर का इस चीज़ के ऊपर। क्या आपको लगता है कि भाई लॉयर्स अप्रूव करेंगे जल्दी लेसनर को? मतलब आप सिर्फ गेस करो, अब मैं ऐसा मुझे भी नहीं पता कि भाई आएंगे या फिर नहीं आएंगे या फिर कब आएंगे, लेकिन मैं अगर गेस करूं तो अगर लॉयर्स पे आप डिपेंडेंट रहोगे भाई तो बहुत लंबा टाइम जाएगा, बहुत लंबा टाइम जाएगा। हो सकता है कि आपको और एक डेढ़ साल दो साल वेट करना पड़ जाए अगर आप लॉयर्स पे डिपेंडेंट हो तो। क्या पता बीच में WWE अपने पेशेंस को लूज कर दें एंड बोले कि अरे बाहर में जाए लॉयर्स मैं तो बुलाऊंगा, तो ऐसा हो सकता है, ये भी एक लाइकली चीज़ है। लेकिन अभी के हिसाब से कहते हैं मेल्टजर कि जब तक लॉयर्स अप्रूव नहीं करेंगे तब तक कितना भी चाहे WWE वो अपने आप को डेंजर के अंदर, रिस्क के अंदर नहीं डालेंगे एंड लेसनर को नहीं लेकर आएंगे। आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग बात करते हैं अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि है Lance Anoa'i को लेके।
Lance Anoa'i ने भाई कि अपना BLOODLINE Addition TEASE करा है। Lance Anoa'i शायद आपको याद होंगे, रोमन के साथ पहले हमें टेलीविजन पे देखने को मिले थे जब रोमन रेंस बेबी फेस थे। तो आगे बढ़ते हैं, मैं आपको बताता हूँ क्या है Lance Anoa'i को लेकर अपडेट, लेकिन उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेक श्योर गाइस कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करो। समर स्लैम का टाइम है, बहुत ही ज़्यादा करीब है हम लोग समर स्लैम के, एंड काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आने वाली है। रोमन वापस आने वाले हैं, उसको लेकर न्यूज़ अपडेट्स आने वाली है, तो सब पे नजरें बना के रखना, चाहे नेगेटिव हो चाहे पॉजिटिव हो, लेकिन उसके लिए भाई आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा। फास्टेस्ट अपडेट्स आपको तब मिलेगी जब आप नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट करके रखोगे, तो मेक श्योर कि आप ये सब कुछ करके रखो। तो आते हैं भाई Lance Anoa'i पे वापस। Lance Anoa'i ने TEASE करा है BLOODLINE के अंदर एडिशन, क्या ऐसा करा है मैं आपको दिखा देता हूँ। इन्होंने बेसिकली जेकब फाटू के एक क्लिप के ऊपर रिएक्ट करा है। आज आपको मालूम है जेकब फाटू टामा टोंगा स्मैकडाउन में जीत गए, आगे क्वालिफाई कर चुके हैं एंड अब टैग टीम चैंपियनशिप के लिए फेस करेंगे डीआईवाई को अगले स्मैकडाउन के एपिसोड में। अब विक्ट्री के ऊपर रिएक्ट करते हैं Lance Anoa'i and simply quote करके WWE का ऑफिशियल ट्वीट के ऊपर आई बॉल्स वाली इमोजी पोस्ट करते हैं, यानी कि इनकी नजरें भी बनी हुई है। तीन चार ऐसे रेसलर्स मैं देख रहा हूँ भाई जो कि TEASE कर रहे हैं रेगुलरली। Lance Anoa'i का मैं यहाँ पे देख रहा हूँ, इससे पहले जिला फाटू काफ़ी कुछ TEASE कर चुके हैं, रिकिसी हमेशा कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें चल रही है साथ में। Lance Anoa'i का मैं नहीं कह सकता कि ये कब आएंगे कब नहीं आएंगे, I think ये बस ऐसे ही TEASE कर रहे हैं, लेकिन डाउन द रोड इनको भी आना ही है। तो जब मुझसे कोई पूछता है कि BLOODLINE की स्टोरी कब तक चलेगी, तो आंसर मेरा यही आएगा भाई कि अगर आपका मतलब BLOODLINE से सिर्फ रोमन रेंस है तो देन तो वो अगले साल तक खत्म हो जाएगी, लेकिन अगर BLOODLINE से आपका मतलब प्रॉपर BLOODLINE है तो then it's a never ending story. आपको Lance Anoa'i भी आगे आने वाले टाइम में देखने को मिलेंगे। वैसे पहले भी WWE के अंदर थे लेकिन वापस से आएंगे प्रॉपर तरीके से। अब देखते हैं भाई इनका इंप्रेशन क्या पड़ेगा जब ये आते हैं। तो अभी के हिसाब से भाई फिलहाल इस वीडियो के लिए बस यही कुछ न्यूज़ अपडेट्स थी। I hope so आपको इन्फॉर्मेशन मिली हो, मिली हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम के अंदर आपको और भी ऐसी WWE की न्यूज़ रूमर अपडेट्स जानने को मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।